आज कल के जिन प्रोफेशन्स, जिन पेशों को आप जानते हैं, उनका कोई मतलब नहीं रह जाएगा तो आप मेंसे बहुत सारे लोग अपने जॉब से बाहर हो जाएंगे अगर आप कुछ ऐसा नहीं करते जिसे कमभख्त कोई मशीन नहीं कर सकती आपको किसी ऐसी चीज के साथ तयार होना होगा जो आपकी बुद्धी से परेकी है केवल तभी आप प्रासंगिक रहेंगे, तब आटिफिशल इंटेलिजेंस आपको डिस्टरब नहीं करेगी तो आज की तकनीकी दुनिया में हमें पता है कि आटिफिशल इंटेलिजेंस और रोबोटेक्स हावी हो रहे हैं ये सारी अत्यधुनिक तकनीके हैं तो आपका इन तकनीकों पर क्या विचार है? इनका क्या असर पड़ेगा? और इन तकनीकों का हमारे प्राचीन अभ्यास यानि योग और ध्यान से किस तरह सामना होगा? आपको यखीन है कि मैं हूँ? क्योंकि पिछले एक डेड़ साल से ये लोग मुझे दुनिया भर में हो रही हर तरह की Artificial Intelligence Conference में बुला रहे हैं मुझे आश्चर हुआ कि Artificial Intelligence के बारे में बोलने के लिए मुझे क्यों बुलाया जा रहे हैं? क्योंकि ना तो मैं इस क्षेत्र का एक्सपर्ट हूँ ना ही मैं Artificial Intelligence हूँ तो ऐसी एक conference में मैंने उनसे पूछा, यह St. Petersburg में थी मैंने पूछा, आप लोग इन सारी artificial intelligence conference में मुझे क्यों बिलाते हैं? मैं natural intelligence हूँ, artificial नहीं वो बुले, problem यह है कि हम लोग अब क्या करेंगे? हमारी नौकरियां जाने वाली है यह सारे बड़े-बड़े विश्विद्यालेों में professors हैं, MIT में, Harvard में और इस तरह की जगाहों में यह लोग मुझे से पूछ रहे हैं कि अगले 10 सालों में हम लोग क्या करेंगे? क्योंकि वो सब कुछ जो हम जानते थे, जिसे अब तक पवित्र माना जाता था अचानक से उस सब कुछ एक छोटी सी मशीन में आने वाला है आपको यह समझना चाहिए कि आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का मतलब हुआ जानकारी को इखटा करना, इसका विश्लेशन करना और फिर इसे जब भी जैसी भी आपको जरुद पड़े सामने लाना इस काम का इंसानीक शमिता के हिसाब से आने वाले दिनों में कोई मूली नहीं समझा जाएगा क्योंकि एक छोटी सी मशीन इस काम को किसी भी इंसान से कहीं ज़ादा बहतर कर लेगी वैसे भी वो गूगल वाली ओरत आप सबसे ज़ादा स्मार्ट लगती है है की ने वो मुझसे ज़ादा स्मार्ट लगे ये ठीक है मैं तो पड़ा लिखा नहीं हूँ पर आहप लोग तो वो हम सभी से ज़ादा स्मार्ट लगती है है या नहीं आप कुछ भी पूछ ली जब पलक जपके बिना वो बता देगी तो ऐसा समय आने वाला है जहां दिमागी रूप से आप जो भी करेंगे वो बेवकूफी भरा लगेगा या बेमतलब का ऐसा मेरे साथ हुआ जब मैं मेरा ख्याल है करीब 13 साल का था 13 या 14 का, शायद 13 का पहली बार जब मैंने फ्लाट बेड कैलकुलेटर देखा ये पैनसानिक का कैलकुलेटर उस समय ये 100 या 110 रुपए में आता था बहुत महंगा था आज आप उससे ज़ादा की तो काफी पी लेते हैं तो 110 रुपए में पैनसानिक का सोनी का 125 का था तो सब लोग सस्ता वाला लेते थे 110 में पैनसानिक का और उन्होंने मुझे दिखाया मैंने तो कभी खरीदा नहीं था किसी और ने खरीदा और मुझे दिखाया जवाब तब पहला विचार जो मुझे आया वो ये कि मैं अपनी जिंदगी मैंस की क्लासों में क्यों बर्बाद कर रहा हूँ मैंने का मुझे बस इसी की तो जरूरत है मैंस की क्लासेज में जाने की नहीं आप जो भी इससे पूछें एक 100 रुपे की चीज आपको बता सकती है तो ये 10 साल का टॉर्चर क्यों ये अंग गनेत और बीज गनेत और हर तरह की चीजें क्यों ये साइन थीटा कॉस थीटा भी कर सकता या जो भी बकवास आप चाहें मैंने तभी सोच लिया था हमको एक ऐसी बड़ी सी मशीन मरानी चाहिए जो इसा बकवास हल कर सके ताकि मुझे स्कूल ना जाना पड़े आखिरकार ये सपना सच हो रहा है अगले 10 से 15 सालों में वो पढ़ाई लिखाई जिसे आप जानते हैं आज कल जिन प्रोफेशन्स जिन पेशों को आप जानते हैं उनका कोई मतलब नहीं रह जाएगा क्योंकि आज उन्होंने इस तरह की मशीने बना ली हैं तो जब ऐसा हो जाएगा तो ऐसी धेर सारी चीजें जिने सीखने में हम कई साल खर्च कर रहे हैं निरथक हो जाएंगे वो ऐसा कुछ डिजाइन कर रहे हैं कि एक ग्राहक अगर आकर बताए मुझे कैसा मकान चाहिए मेरी कलात्मक समझ कैसी है मेरी संस्कृती क्या है मुझे क्या पसंद है इसे कैसे होना चाहिए और मेरा बज़ट क्या है एक मशीन घर का पूरा डिजाइन बना देगी दस अलग-अलग चॉइसिस भी देगी जैसा आपको चाहिए जिसमें पेंटिंग, दीवानों की हैंगिंग, फरनीचर भी होगा और सारे काम के साथ और अब वो कह रहे हैं कि अगले 5-7 साल में ऐसा बता रहे हैं कि वो घर तक प्रिंट कर देगी और बना देगी तो आप लोग डिजाइन वालों की सोचिए तो आप मेंसे कई अपने जॉब से बाहर होंगे अगर आपने कुछ ऐसा नहीं किया जो कोई कमभख्त मशीन नहीं कर सकती आप सभी को अभी से इसके लिए तयार हो जाना चाहिए आपको कुछ ऐसा काम करना आना चाहिए जो आपकी बुद्धी से परे हो एक इंसान में बुद्धी के कई आयाम होते हैं दिमागी बुद्धी इसका बस एक छोटा सा हिस्सा है इस समय हमारा education system पूरी तरह से एक इनसान की तारकिक बुद्धी के विकास में लगा हुआ है, और हम सोचते हैं कि जीने का ये एक सबसे भव्य तरीका है, नहीं, ये नहीं है, हम इस पर चर्चा कर सकते हैं अगर समय हो तो, पर योग सिस्टम में हम इनसानी बुद्धी को 16 हिस्सों में देख सकती, हाँ या नहीं, हलो, आपकी तारकिक बुद्धी एक कत्रित की गई जानकारी के बिना काम नहीं करती, ऐसा ही है न, अब ये सारा जानकारी को एक खटा करना, उसका विशलेशन करना और फिर उस पर काम करना, ये चीज़ें एक मशीन आपसे बहतर कर लेंगी, एक इनस उसका महत त्वगले, दस से पंद्रा सालों में खत्म हो जाएगा, तो आपको किसी ऐसी चीज़ के साथ तयार होना होगा, जो आपकी तारकिक बुद्धी से परे है, जब मैं कहता हूँ तारकिक बुद्धी से परे, तो इसे देखनें के कई तरीके हैं, मैं एक आसान सा आप मैंगी पर हैं, क्या आप कोई इनके खाने पीने का ख्याल रखे भई, ये मैंगी पर हैं, ओके, भले ही आपने नूडल ही खाया है, नूडल इनकी तरह नहीं दिखता, इनकी तरह फील नहीं करता, कुछ नहीं, पर ये नूडल जो इन्होंने खाया था, वो तीन से चार घंटों में, ये मैंगी नूडल एक इंसान बन गया है, है की नहीं? हाँ, एक हिस्सा है है ना, यह सिस्टम का एक हिस्सा बन गया है तो आप इतनी जटल मशीन का निर्माण मैगी नूडल से कर रहे हैं यह एक 3D प्रिंटर जैसा है आपने इसमें मैगी नूडल डाला नहीं, मैं मैगी नूडल से नहीं बनाओ पर आपने इसमें चपाती डाली वो एक इनसान का शरीर बन गई यह इस धर्ती की सबसे उन्नत मशीन है आप इसका निर्माण किस से कर रहे हैं? जो भी खाना आप खाते हैं और आप जो भी खा रहे हैं वो वही मिट्टी है जिस पर आप चलते हैं हाया न और यह उटकर खड़ी है क्या यह एक 3D प्रिंटर नहीं है? हालो? क्या बुद्धी का यह आयाम आपके अंदर नहीं है? आपके दिमाग में भी नहीं, आपके पेट में हैं हाँ, है तो यह है तो सिर्फ तभी अगर आप सचेतन बुद्धी के इस आयाम तक पहुँच गए तो आप एक जादुई जीवन जीएंगे है न? तब आटिफिशल इंटेलिजेंस आपको डिस्टरब नहीं करेगी आप भहुत खुश होंगे क्योंकि अगर सारे चाकरी वाले काम मशीने करेंगी दुनिया कितनी सुन्दर होगी मुझे तो इसका इंतजार है